बिहार बोर्ड के वैसे छात्र जो अभी नाइन में पढ़ रहे हैं या फिर टेन में पढ़ रहे हैं या इलेवन या ट्वेल्व में पढ़ रहे हैं, ऐसे छात्रों के लिए फिर एक नोटिफिकेशन जारी किया है बिहार बोर्ड ने। और इस नोटिफिकेशन में वही बात दोहराई गई है कि ये 75 परसेंट हाजिरी हर बच्चे का पूरा होना बिल्कुल अनिवार्य है। मतलब ये रिमाइंड कराया जा रहा है, ये बार बार सूचना निकाल करके, नोटिफिकेशन निकाल करके, विज्ञप्ति निकाल करके बार बार बच्चों को ये बात रिमाइंड कराया जा रहा है कि इस बात को बिल्कुल हल्के में ना लें और ये 75 परसेंट हाजिरी हर हाल में ज़रूरी होगी। इस बारे में देखिए, इस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए, इसमें कहा गया कि ऐसे छात्र जो कि बिहार बोर्ड की माध्यमिक यानी कि मैट्रिक या फिर इंटर की परीक्षा देने वाले हैं, उनमें केवल वही विद्यार्थी सम्मिलित हो सकते हैं जिनकी उपस्थिति कम से कम न्यूनतम 75 परसेंट रही हो, 75 परसेंट रही हो। हालाँकि निरीक्षण के क्रम में यानी कि जो जांच चल रही है बिहार के अलग अलग हाई स्कूलों की, कॉलेजों की जो जांच चल रही है, उसमें ये देखा जा रहा है, ये पाया जा रहा है कि कुछ माध्यमिक या इंटरमीडिएट के जो शिक्षा देने वाले कॉलेज हैं, प्लस टू स्कूल हैं या फिर हाई स्कूल हैं, इन संस्थानों में विद्यार्थियों की जो न्यूनतम 75 परसेंट उपस्थिति है ये दर्ज नहीं हो पा रही है। मतलब इसका सीधा असर क्या पड़ेगा? सीधा असर ये पड़ेगा कि जो बच्चे 75 परसेंट हाजिरी नहीं बना पा रहे हैं उनको एग्जामिनेशन में मैट्रिक इंटर का बैठने नहीं दिया जाएगा। इसलिए देखिए यहाँ पर कहा भी गया कि सभी जिला अधिकारी, सभी डीएम को पुनः सूचित किया जा रहा है कि समिति द्वारा, बिहार बोर्ड द्वारा जो भी मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं आयोजित होंगी उसमें विद्यार्थियों की न्यूनतम 75 परसेंट उपस्थिति अनिवार्य है। साथ ही माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए भी राज्य सरकार की जो अलग अलग योजनाएं होती हैं, साइकिल योजना, पोशाक योजना, छात्रवृत्ति योजना, उन सब का लाभ लेने के लिए भी 75 परसेंट उपस्थिति अनिवार्य है। अच्छा, यहाँ पर जो विभिन्न योजनाओं की बात कह दी गई, इसमें उन योजनाओं को भी शामिल कर लिया गया जो मैट्रिक पास करने पर दस हज़ार रुपया मिलता है या फिर इंटर पास करने पर पच्चीस हज़ार रुपया मिलता है, ये सबको शामिल कर लिया गया। मतलब 75 परसेंट अटेंडेंस तो आपको अपने स्कूल कॉलेज में बनाना ही होगा अगर आप नाइन, टेन, इलेवन या ट्वेल्व में पढ़ रहे हो। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा जो सवाल आज का है कि आखिर जो बच्चे बिहार से बाहर पढ़ रहे हैं वो अपना ये 75 परसेंट अटेंडेंस कैसे पूरा करेंगे? उनको हायर स्टडी के लिए बाहर जाना पड़ा, वो बेहतर शिक्षा के लिए बाहर पढ़ाई कर रहे हैं, तो फिर उनको तो बिहार लौट के आना होगा। देखिए यहाँ पर कुछ बातें मैं आपको जो बता रहा हूँ उनको बहुत ध्यान से आपको समझना होगा। 75 परसेंट हाजिरी तो आपको बनाना ही बनाना है, अपने स्कूल कॉलेज में तो बनाना ही है। भाई ये बिहार बोर्ड का नियम है तो इसको फॉलो तो करना ही होगा, और बिहार बोर्ड का नियम है तो स्कूल कॉलेज वाले भी फॉलो करेंगे। तो इसके लिए सिंपल तरीका आपको ये अपनाना है कि अपने स्कूल कॉलेज से कोऑर्डिनेट करें। अपने स्कूल कॉलेज जहाँ भी आपका नामांकन है, जहाँ भी आपका एडमिशन है, वहाँ आप संपर्क करें, उनसे आप बात करें, क्योंकि देखिए आपका हाजिरी बनाना या ना बनाना ये डिपेंड करता है या तो स्कूल पर या फिर कॉलेज पर, ये उन पर डिपेंड करता है। तो आप उनसे कोऑर्डिनेट करें, उनसे बात करें, अगर वो चाहें तो आपकी इन समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। हर बात खुलकर कही नहीं जा सकती, लेकिन फिर भी आप इस बात से समझ सकते हैं कि आपका अटेंडेंस 75% बनना तो ज़रूरी है ही। अब देखिए आगे क्या हो सकता है, अगर 75% अटेंडेंस ना रहा तो जो बच्चे अभी इस साल 11th में एडमिशन लिए हैं या फिर 9th में एडमिशन लिए हैं, तो 9th वालों का रजिस्ट्रेशन तो हो गया, 11th वालों का रजिस्ट्रेशन होना बाकी है। हो सकता है कि 11th वालों का रजिस्ट्रेशन रोक दिया जाए और ये 9th का रजिस्ट्रेशन जो हो चुका है, हो सकता है कि इनका एग्जामिनेशन फॉर्म रोक दिया जाए। किस कंडीशन में? तो 75% अटेंडेंस ना होने की स्थिति में। अब हम बात करते हैं वैसे छात्रों की जिनको 2024 में एग्जाम देना है मैट्रिक या इंटर का, यानी कि जो अभी या तो 10th क्लास में है या फिर 12th क्लास में है, तो इन दोनों का अभी एग्जाम फॉर्म भराने जा रहा है। तो हो सकता है कि 12 वालों को और 10 वालों को एग्जाम फॉर्म भरने से रोक दिया जाए। तो इन सारी चीज़ों से, इन परेशानियों से बचने के लिए, या फिर अगर आप बाहर पढ़ते हैं बिहार से और आपको 75% अटेंडेंस बनाना संभव नहीं हो पा रहा है, तो इसके लिए जहां भी आपका एडमिशन है उस स्कूल या कॉलेज से ज़रूर बात करें, कोऑर्डिनेट करें और वहां से आपको जो सॉल्यूशन मिलेगा उसको हर हाल में आपको फॉलो करना ही होगा। अगर वो लोग कहते हैं कि नहीं भाई आप कॉलेज आइएगा, स्कूल आइएगा तभी आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भरने देंगे, तब तो भाई एक ही उपाय बचता है कि आपको जाना ही पड़ेगा, स्कूल कॉलेज में अटेंडेंस बनाना ही पड़ेगा, हाजिरी वहाँ लगानी ही पड़ेगी। तो ये चीज़ स्पष्ट समझ लीजिए, क्योंकि आखिरी फैसला, अंतिम फैसला या तो स्कूल को करना है या फिर कॉलेज को करना है, इन्हीं पर सारी बातें डिपेंड करती हैं। तो आपकी उम्मीद सिर्फ और सिर्फ स्कूल कॉलेज से है, बिहार बोर्ड से तो आप उम्मीद लगा नहीं सकते हैं, क्योंकि बिहार बोर्ड ने जब नियम बना दिया तो वह एक ही बोर्ड के अंदर अलग अलग छात्रों में भेद तो नहीं करेगा। ऐसा तो नहीं हो सकता कि बाहर पढ़ने वाले छात्रों को छूट मिल जाए और जो बिहार में पढ़ रहे छात्र हैं उनको छूट ना मिले, ये कभी नहीं हो सकता। नियम बना तो वो नियम सबके लिए है, इसलिए आपको अगर इससे बचना है या इसका उपाय ढूंढना है तो अपने कॉलेज से संपर्क करें। बिहार बोर्ड की तरफ से कोई राहत फिलहाल मिलने नहीं जा रही है, तो इसलिए इन बातों को समझ लें, अपने स्कूल कॉलेज से कॉन्टैक्ट करें, उनसे बात करें, समस्या का सॉल्यूशन मांगें। अगर वहां से सॉल्यूशन हो गया तब तो ठीक, नहीं तो फिर आपको अपने स्कूल या कॉलेज में जाना ही पड़ेगा, वहां हाजिरी बनानी ही पड़ेगी। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।